आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हाँ जी, देखिए क्वेश्चन दिया गया है, which solid has sum of faces and vertices as 10। ठीक है, कौन सा सॉलिड है जिसमें फेसेस और वर्टिसेस का जो सम है वो इक्वल टू क्या हो, 10 हो। ठीक है, देखिए अगर मैं यूलर्स फार्मूला यहाँ लिखूं, यूलर्स फार्मूला, तो यूलर फार्मूला क्या है? यूलर्स फार्मूला है F plus V is equal to E plus two. ठीक है, face plus vertices is equal to edges plus two. ठीक है, ये यूलर फार्मूला है और हमें वो सॉलिड बताना है जिसमें फेसेस और वर्टिसेस का सम 10 हो और एजेस कितनी हो। एजेस आप यहाँ से निकाल सकते हो, एजेस आ जाएंगी 8। ठीक है जी, 8 एज हो और फेस और वर्टिसेस का जो सम है वो क्या हो, 10। ठीक है जी, देखिए अगर मैं यहाँ शेप जो दिए हुए हैं उनकी अगर मैं बात करूँ, क्यूबॉइड तो ऐसा पॉसिबल नहीं, क्योंकि क्यूबॉइड में टोटल अगर आप देखो, जैसे क्यूबॉइड है, इस क्यूबॉइड में टोटल अगर आप फेसेस और एजेस काउंट करोगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ ये एजेस हैं 4 4 8 और 4 12। ठीक है, तो फेसेस, वर्टिसेस और एजेस, फेसेस 6 हैं, वर्टिसेस 8 हैं और एजेस हैं इसकी 12। ठीक है, ये है क्यूबॉइड। और जैसा कि यहाँ क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि एजेस कितनी चाहिए हमें, 8 चाहिए, तो यहाँ 8 एजेस तो नहीं है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है, क्यूबॉइड तो नहीं है। ठीक है, एजेस 12 कैसे हैं, क्योंकि देखिए 4 रेक्टेंगल की 4 इसकी और 4 ज्वाइन करने वाली। ठीक है, ये क्यूबॉइड हो गया। अब क्यूबॉइड के बाद में हम बात करते हैं कोन की। देखिए कोन, ये शेप है कोन का, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, ये कोन है जिसमें कि एक फ्लैट फेस होगा, ये आपका फ्लैट फेस है, नीचे एक फ्लैट सर्कुलर फेस है और एक आपका कर्व्ड फेस होगा। ठीक है, ये इस कोन की हाइट है, ये रेडियस है। ठीक है, ये हाइट एच और ये रेडियस are.
तो कोन में तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं स्क्वायर पिरामिड की। देखिए स्क्वायर पिरामिड में होगा क्या कि एक स्क्वायर होगा, उसके जितने वर्टिसेस हैं उन सभी को हम कनेक्ट करेंगे। ये स्क्वायर है, इसके जितने वर्टिसेस हैं उनको एक पॉइंट से कनेक्ट करेंगे। जैसे यहाँ एक पॉइंट है तो उससे इन सभी के वर्टिसेस को कनेक्ट कर देते हैं, तो स्क्वायर क्या बनेगा, पिरामिड। देखिए अब यहाँ एजेस की अगर बात करो तो one two three four four और फोर एट, तो एजेस कितनी है टोटल, एट, ठीक है। और अगर आप वर्टिसेस की बात करो तो वर्टिसेस यहाँ पे कितने हैं, फोर और वन फाइव, ठीक है। वर्टिसेस है फाइव और एजेस हैं एट। क्या ये स्क्वायर पिरामिड है जिसकी एजेस एट हो? और अगर आप फेसेस और वर्टिसेस की भी अगर आप बात करो, ठीक है, फेसेस और वर्टिसेस की, तो फेसेस इसमें कितने होंगे? इसमें अगर मैं फार्मूला लगाऊं F plus V equal to E plus two, तो वो फार्मूला बिल्कुल सही लगेगा। इसमें फेसेस हमें निकालने हैं, वर्टिसेस कितने हैं, five equal to edges eight plus two ten, ten minus five, यानी फेसेस कितने आ रहे हैं, फाइव आ रहे हैं। तो ये है स्क्वायर पिरामिड, ये है स्क्वायर पिरामिड। इसके बाद हम बात करते हैं स्क्वायर पिरामिड के बाद नेक्स्ट जो फिगर है वो है ट्रायंगुलर प्रिज्म, ठीक है। देखिए यहाँ तो ये फिट बैठ रहा है बिल्कुल, ठीक है, F plus V E plus two के इक्वल आ रहा है और एजेस जो है वो एट के इक्वल ही आ रही है। ट्रायंगुलर प्रिज्म में क्या होगा, दो ट्रायंगल्स होंगे, ठीक है, एक ये ट्रायंगल है और एक ये ट्रायंगल है, ठीक है। ये दो ट्रायंगल्स आप देख रहे हो, ये दोनों ट्रायंगल्स के वर्टिसेस को आप कनेक्ट करिए, जैसे इस वर्टेक्स को कनेक्ट किया, फिर इसको कनेक्ट किया, तो ये बन गया ट्रायंगुलर प्रिज्म। और इस ट्रायंगुलर प्रिज्म में टोटल अगर एजेस की बात करें हम, यह है ट्रायंगुलर प्रिज्म, एजेस कितनी है इसमें, इसमें एजेस होंगी देखिए थ्री ट्रायंगल की, थ्री इस ट्रायंगल की और थ्री ज्वाइन करने वाली टोटल कितनी होगी, नाइन। और एजेस ही नाइन है तो यहाँ हम इसको क्या कर देंगे, एक्सक्लूड कर देंगे, क्योंकि हमें एजेस कितनी चाहिए थी, एट। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, square pyramid is the right answer. So I hope कि आपको क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।